हेलो एवरीवन, जय श्री राम। मेरा नाम है डॉक्टर समीर श्रीवास्तव और मैं आप सबका स्वागत करता हूं अपने YouTube channel medicine with doctor Sam में। आज का जो टॉपिक है वो नी पेन के बारे में है कि हम इसको कैसे घर में ठीक कर सकते हैं, क्या आयुर्वेदिक इलाज कर सकते हैं। इसके पहले मैंने नी पेन के जो जनरल रीज़न होते हैं उस पर एक एलोपैथिक वीडियो बनाया हुआ है। अगर आपको वो देखना है तो मैं I card में दे दूंगा, आप उसके थ्रू जाके देख सकते हैं कि एलोपैथिक treatment में आप कैसे नी पेन को ठीक कर सकते हैं। ये जो वीडियो है कि नी पेन किस रीज़न से होता है और हम उसको कैसे ट्रीट कर सकते हैं आयुर्वेदिक तरीके से और घरेलू नुस्खे से, उसके बारे में है। क्योंकि नी पेन जो है या हड्डियों का जो दर्द है वो आज के डेट में सबसे ज़्यादा कॉमन है। प्लस पहले तो ऐसा था कि चालीस के ऊपर की जो भी मैक्सिमम जो लेडीज़ रहती थी उनको नी पेन होता था, बट अब तो मेल फीमेल कोई भी पेशेंट हो सकता है नी पेन के, क्योंकि बहुत से रीज़न है और वो किसी भी रीज़न से किसी भी कारण से हो सकता है। तो उसी पे हम कुछ टॉपिक पे बात करेंगे कि कैसे क्या कारण होते हैं, क्या रीज़न होते हैं। सबसे पहला जो रहता है वो वेट गेन रहता है। अगर पेशेंट का अपर बॉडी मतलब नी से घुटने से ऊपर अगर वेट ज़्यादा है तो इस सिचुएशन में पेशेंट को नी पेन होना ऑलमोस्ट कंपलसरी रहता है। अगर आपका बी एम आई ज़्यादा है, अगर आप मोटे हैं या आप ओवरवेट हैं तो आपको नी पेन होगा। तो सबसे पहला रीज़न है वेट। अब रहा बात वेट कैसे हम कम करें, बहुत सी दवाइयाँ भी आती हैं इसके लिए, बहुत से हर्बल प्रिपरेशन भी आते हैं वेट कम करने के लिए। बाकी तो नेचुरोपैथी भी है, आयुर्वेदिक भी है। वो आप पे डिपेंड करता है कि आप किस वे से अपना वेट कम करना चाहते हैं। वैसे जनरल आप सुबह गर्म पानी में शहद मिला के भी ले सकते हैं, उससे भी वेट कम होता है। बाकी आपको एक्सरसाइज करना पड़ेगा। अब एक्सरसाइज ऐसा रहता है, बहुत लोगों को लगता है कि बहुत हैवी एक्सरसाइज वेट कम करने के लिए करना पड़ता है, बट ऐसा नहीं है। बहुत ज़्यादा अगर आप हैवी एक्सरसाइज स्टार्ट कर देंगे, बहुत ज़्यादा रनिंग करेंगे या बहुत ज़्यादा आप पैदल घूमना चालू करेंगे तो उससे आपका घुटने का दर्द और बढ़ेगा, सीन पेन होगा। तो आपको एक्सरसाइज आपके बॉडी के वेट के अनुसार करना है। ऐसा नहीं कि आप बहुत ज़्यादा ओवरवेट हैं और दस किलोमीटर घूमने चल दिए, उस सिचुएशन में आपका तकलीफ़ और बढ़ेगा। आपको धीरे धीरे ग्रेजुअली अपना वेट कम करना पड़ेगा। ऐसा नहीं है कि आप नब्बे किलो के हैं और सीधे साठ किलो पे आ जाएं। अब धीरे धीरे हर महीने दो किलो, तीन किलो, चार किलो ऐसा वेट आप कम करेंगे तो इससे आपके नी पे जो इफ़ेक्ट है वो कम पड़ेगा और वो जल्दी जल्दी रिकवर भी करते जाएगा। बाकी इसके लिए बहुत से और भी हर्बल प्रिपरेशन भी आते हैं। अगर हम टैबलेट की एलोपैथी में बात करें तो ऑर्लिस्टेट आता है, आप ऑर्लिस्टेट भी यूज़ कर सकते हैं। बाकी बहुत से आयुर्वेदिक प्रिपरेशन है, आप जिमिंग कर सकते हैं, आप जिम कर सकते हैं, कार्डियो कर सकते हैं। उसमें जाके स्पेशली आप अपने ट्रेनर को बोल सकते हैं कि मेरे को अपना वेट कम करना है, इसलिए ना कि मसल्स गेन करना है, तो उस हिसाब से आप वेट कम कर सकते हैं। इससे आपका नी पेन है वो ऑटोमेटिक कम होने लगेगा। आपको दवाई की उतनी ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ेगी जितना आपको रिलीफ मिलेगा। बाकी तो जो एडिशनल जो सपोर्ट चाहिए मेडिकेशन की वो तो लगेंगे ही। दूसरा जो रहता है वो रहता है नी, जो हमारे जो घुटने रहते हैं वो एक्चुअली तीन हड्डियों से मिल के बने रहते हैं। आपकी एक जांघ की हड्डी, एक आपकी घुटने के नीचे की हड्डी और बीच में पेटेला बोलते हैं जिसको, जो कवरिंग रहता है उससे। तो जैसे इस टाइप से वो जुड़े रहती है हड्डियाँ वहाँ पे। तो अगर ये जैसा आप देख रहे हैं, अगर ये पूरा जुड़ा हुआ है, उसके बीच में जो रहता है गैप रहता है जहाँ पे फ्लूइड भरा जाता है, साइनोवियल फ्लूइड बोला जाता है। अगर वो फ्लूइड कम हो जा रहा है तो आपकी दोनों हड्डियाँ पास हो जाती हैं। तो उसके नाम से जो घर्षण होता है, फ्रिक्शन होता है मूव करने में, उसके नाम से आपको नी पेन हो रहा है। तो उसका treatment अलग रहता है। फिर उसके लिए आपको एलोपैथिक इलाज भी कराना पड़ेगा आयुर्वेदिक में, या आप घरेलू नुस्खा ये कर सकते हैं, आप डेली मालिश कर सकते हैं। डेली मालिश करिए, जितना ज़्यादा तेल यूज़ करेंगे उतना ज़्यादा बॉडी आपका तेल एब्जॉर्ब भी करेगा, तो वो आपको थोड़ा रिलीफ दे सकता है। बाकी आपको पेन पेन किलर का ऑइंटमेंट लगाना पड़ेगा उसमें। वो फ्लूइड होता है जैसे हम गाड़ी के इंजन में मोबिल ऑयल बोलते हैं ना, अपन डालते हैं ताकि घर्षण ना हो, इसीलिए एक्चुअली वो थोड़ा ऐसा गैप रहना चाहिए उसके बीच में। लेकिन जब फ्लूइड कम हो जाता है तो दोनों हड्डियाँ आपस में ऐसे मिल जाती हैं, उसके नाम से भी बोलना चाहिए पेन बहुत ज़्यादा होता है, असहनीय पेन होता है। मैं आपको एक्सरे में दिखा दूंगा कि किस टाइप से रहता है, तो आप वहाँ पे देख सकते हैं कि कितना गैप होना चाहिए और जो अगर पेशेंट अगर इस चीज़ से सफ़र कर रहा है तो कैसा होगा। बाकी इसमें injection भी लगते हैं दोनों हड्डियों के बीच में, आपका गैप बढ़ाने के लिए एक लुब्रिकेशन वाला injection आता है, वो आप लगवा सकते हैं, वो तो आर्थो के थ्रू ही लगता है, वो लगवा सकते हैं। बाकी उसका टैबलेट आता है वो खा सकते हैं। आप इसका treatment घरेलू नुस्खे से उतना नहीं कर सकते, तो इसलिए आप इसको बस ये है कि आप इसमें थोड़ा रिलीफ पा सकते हैं, आप इसमें मालिश कर सकते हैं, कोल्ड कंप्रेशन कर सकते हैं, तो इसके थ्रू ये आपको पेन रिलीफ करेगा। बाकी एक इफ़ेक्टिव मेथड रहता है जिसको हम जिसमें तीन स्टेप रहता है। पहला रहता है रेस्ट, दूसरा रहता है आइस और तीसरा रहता है कंप्रेशन। इसमें क्या करते हैं, जितना ज़्यादा से ज़्यादा आप अपने पैर को रेस्ट दे सकते हैं वो आपको करना रहेगा, क्योंकि पेन बहुत ज़्यादा रहता है। तो ऐसा नहीं है कि आप पूरा ही बैठ जाएं और व्हील चेयर में बैठ जाएं, आप चलें, काम करें घर का, लेकिन ऐसा नहीं कि दो चार किलोमीटर आप पैदल चल दें। आसपास अपने मार्केट जा सकते हैं, घर का काम कर सकते हैं, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं रहेगा। आइस, बहुत लोग क्या करते हैं नी पेन में हॉट वाटर से आ, सेकते हैं उसको या मसाज देते हैं, तो वो ऐसा नहीं करना है, आपको आइस से करना है। आइस क्या करता है, आइस आपके ब्लड फ्लो को वहाँ पे थोड़ा सा कम कर देता है, तो उसके नाम से जो सेंसेशन रहता है, टिंगलिंग रहता है, दर्द रहता है, वो वहाँ पे कम होता है। और तीसरा जो रहता है कंप्रेशन रहता है, तो सॉक्स आते हैं, सॉक्स नहीं एक्चुअली नी कैप आते हैं, आप नी कैप पहन सकते हैं। नी कैप पहनेंगे, आइसिंग कर लें, फिर नी कैप पहने तो कंप्रेस रहेगा, तो उससे आपको दर्द बहुत हद तक रिलीफ मिलेगा उसमें।
बाकी मसाज के लिए आप कैस्टर ऑयल यूज़ कर सकते हैं। कैस्टर ऑयल बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल रहता है नी पेन के लिए। तो आप कैस्टर ऑयल को थोड़ा सा अगर आप उसको गर्म कर लें तो गर्म एकदम हल्का सा तो और अच्छी बात है, वरना आप नॉर्मल कैस्टर ऑयल से भी मसाज कर सकते हैं। बाकी आप ऐसे चीज़ें खा सकते हैं जिसमें गर्मी थोड़ा ज़्यादा हो, जैसे हल्दी आ, बोलना चाहिए, हल्दी टर्मरिक जिसको बोलते हैं, जिंजर हो गया, अदरक और लहसुन हो गया, गार्लिक, ये सब चीज़ों का खा सकते हैं। खाने में अपने थोड़ा सा इसको बढ़ा सकते हैं। बाकी मीठे नीम की पत्ती आता है जिसको करी पत्ती बोलते करी पत्ता बोलते हैं, उसको आप सब्जी में यूज़ कर सकते हैं, दाल में यूज़ कर सकते हैं, वो भी बहुत इफेक्ट देता है। ये कुछ कॉमन इसका बोलना चाहिए घरेलू treatment है। बाकी आप मेथी दाना यूज़ कर सकते हैं। मेथी दाना का आप चाय बना के पी सकते हैं। गर्म पानी में उसको उबाल लीजिए, जब पानी का कलर चेंज हो जाएगा, थोड़ा सा ब्राउन टाइप का हो जाएगा, आप उसको छान लीजिए। उसमें आप आधा चम्मच नींबू का रस डाल सकते हैं, थोड़ा सा आप उसमें आधा चम्मच शहद डाल सकते हैं, तो उसका स्वाद और अच्छा होगा। मेथी दाना बहुत इफ़ेक्टिव रहता है नी पेन में, आप उसको पी सकते हैं। या फिर आप ऐसा कर सकते हैं, थोड़ा सा मेथी दाना एक गिलास पानी में रात में भिगो दीजिए, सुबह उठिए उसको छानिए और उस पानी को पी लीजिए, तो उससे भी बहुत ज़्यादा बोलना चाहिए आराम मिलता है। रहा बात फिर आयुर्वेदिक प्रिपरेशन का जो आप यूज़ कर सकते हैं, तो वैसे तो बहुत से हैं, ओ टी सी ब्रांड आप टी वी में भी ऐड देखते हैं, आप वो ट्राई कर सकते हैं, वो भी इफ़ेक्टिव रहते हैं। मैं किसी का नाम तो लूँगा नहीं, बट आपको जो आपके साइड के में मिल जाए वो आप यूज़ कर सकते हैं। बाकी एक महारसनादि काढ़ा आता है, वो बहुत इफ़ेक्टिव रहता है। इसमें आप सुबह शाम एक एक ढक्कन छोटे कप में पानी में उसको मिला के आप पीजिए, वो बहुत आ, बोलना चाहिए आपको आराम देगा। बाकी एक वाताहार टैबलेट आता है, वो आप सुबह शाम एक एक टैबलेट ले सकते हैं। और एक वात चिंतामणि रस करके आता है, टैबलेट भी आता है और इसका लिक्विड फॉर्म भी आता है, वो आप यूज़ कर सकते हैं। एक फोर स्टेप करके टैबलेट आता है, आप उसको दिन में दो बार यूज़ कर सकते हैं, उससे भी आराम मिलता है, वो आपकी बोन डेंसिटी भी इंक्रीज़ करता है। बाकी पतंजलि के प्रिपरेशन आते हैं, पीड़ा नील आता है, वो आप लगा सकते हैं। बाकी झंडू का एक आयुर्वेदिक ऑयल आता है, उस ऑयल से भी आप मसाज कर सकते हैं। ये कुछ कॉमन आयुर्वेदिक प्रिपरेशन है जो आप इसमें यूज़ कर सकते हैं, आपको डेफिनेटली आराम मिलेगा। बाकी आप अगर एलोपैथिक में देखना चाहते हैं तो एलोपैथिक में आप देख सकते हैं, उसका वीडियो मैंने बनाया हुआ है कि आप क्या treatment कर सकते हैं। रहा बात किस किस कारण से नी पेन होता है, और इसके अलावा ये तो जनरल रीज़न है, बट अगर बीमारी की बात करें जैसे वेट का बढ़ना या आपका फ्लूइड का कम हो जाना, साइनोवियल फ्लूइड का, तो वो तो अलग रीज़न है। बट किस और जैसे टेंडोनाइटिस होता है, बाकी गोट होता है, कुछ इंजरी हो गया उसके नाम से हो सकता है, ऑस्टियोआर्थराइटिस के नाम से हो सकता है, ऑस्टियोपोरोसिस के नाम से हो सकता है, रूमेटिक आर्थराइटिस जो हमारा ऑटो इम्यून सिस्टम है वो अगर एक्सेस काम करने लगता है तो उसके नाम से रूमेटो आर्थराइटिस हो सकता है। इस पर मैं सेपरेट सेपरेट वीडियो बनाऊंगा। तो अगर आपको ये कंटेंट अच्छा लगा हो तो ज़रूर लाइक शेयर और सब्सक्राइब करें। बाकी आगे के और वीडियो में जो मैंने ये जो रीज़न और जो बताया है डिसीज़, इनके बारे में हम आगे और वीडियो बनाएंगे, तो इसके लिए आप चैनल पर बने रहें। तब तक के लिए जय हिंद।